तो दोस्तों यकीन मानिये आज की वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा मजाएगा क्योंकि रूस और चीन के बीच में आज जो हुआ है ना वो किसी बड़े शो से कम नहीं है और सबसे खास बात आज आज आपको ये भी पता चल जाएगा कि जो एक कहवत कही जाती है कि ऐस कोई सगा नहीं जिसे चीन ने ठागा नहीं ये बात हवा में नहीं कही गई इसके पीछे ठोस परमान है ठोस सबूत है और उसी का नजारा आज चीन ने रूस को एक बार फिर से दिखा भी दिया तो इसी के साथ चलिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी जो कि एक गैस पाइपलाइन थी जिसका काम था रूस से गैस ट्रांसफर करना यउरोप के अलग अलग देशों को और इस गैस पाइपलाइन की वजए से ही आप ये कह सकते हैं कि रूस की अर्थवस्था चलती थी रूस को येरूपियन देशों से हर साल कई सू बिलियन की मोटी कमाई हुआ करती थी लेकिन जैसे ही अमेरिका ने युद शुरू होने के कुछी महीनों के बाद नोर्ड स्ट्रीम टू को उड़ा दिया उसके बाद रूस की एक कमाई खतम हो गई लेकिन रूस जल्द से जल्द इस कमाई का अल्टरनेटिव ढूनना चाहता था और वो विकल्प मिला इन्हें चीन में रूस को पता था कि चीन एक बहुत बड़ी मार्किट है और जो गैस ये यूरप को बेचा करते थे उससे कहीं ज्यादा गैस ये चीन को बेच कर उससे भी ज्यादा कमाई कर सकते हैं इसलिए इन्होंने चीन के साथ बात्ची शुरू कर और बात शुरू हुई रूस से लेकर चीन तक एक दूसरी गैस पाइपलाइन की दरसल रूस और चीन के बीच में पहले से ही एक साइबेरियन गैस पाइपलाइन मौजूद थी लेकिन वो बहुत ही पुरानी और जरजर हालत में थी साथ ही उससे आप ज्यादा गैस ट्रां इनको बेच सके अब उस समय ये ओफर चीन को भी बढ़िया लगा चीन ने इस ओफर को एकसेप्ट कर लिया अब ओफर में क्या था ओफर में ये था कि करीबन 34 बिलियन डॉलर की लागत से ये गैस पाइपलाइन तयार की जाएगी 34 बिलियन डॉलर बहुत बड़ी रकम है उधरन के लिए नेपाल जैसे करीबन 40 दुनिया के ऐसे देश हैं जिनकी टोटल जीडीपी भी 34 बिलियन डॉलर नहीं है और उतनी लागत से ये गैस पाइपलाइन बनाने जा रहे थे खैर बात ये हुई कि दोनों देश आधी आधी रकम लगाएंगे यानि कि 17 बिलियन ड पाइपलाइन का आधे से भी ज्यादा काम कंप्लीट हो चुका है ऐसा कह सकते हैं कि अगले साल तक इसका जो फाइनल स्टेज का काम है वो भी कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद इस गैस पाइपलाइन के जरिए रूस चीन को भारी मातरा में गैस बेचना शुरू कर देग लेकिन क्या सब कुछ इतना बढ़िया है नहीं दरसल आज इस मामले में एक ऐसा खुलासा हो चुका है जिसने पूरी दुनिया के होश उड़ा दिये हैं और रूस के तो हालात ये हैं कि वो माथा पकड़े बैठा है क्यूं दरसल हुआ ये है कि अब से कुछ दिन पहले गैस पाइपलाइन के निर्मान का आधा पैसा हम देंगे वो अब हम नहीं दे पाएंगे जी हां और ये का है कि जी देखिए हमें आपके गैस की इतनी जरुवत नहीं है जितनी आपको हमारे पैसे की है गैस आपकी बेचना मजबूरी है इसलिए अगर आपको हमें गैस बे पड़ेगा मतलब रूस पहले 34 बिलियन डॉलर जैसी भारी भरकम रकम खर्च करे गैस पाइप लैन बनाने पर और उसके बाद वो कोडियों के दाम में चीन को गैस भी बेचे जिससे कि उसे प्रोफिट लगबग ना के बराबर हो और बताय जा रहा है कि जिस दाम पर रूस स गैस मांग रहा है चीन उससे तो इस गैस पाइप लैन का खरचा 50 साल में भी नहीं निकाल पाएगा रूस क्योंकि प्रोफिट लगबग ना के बराबर होगा और रूस यहां पर बुरी तरीके से फस चुका है क्योंकि अब रूस की अर्थ ववस्था को रिवाइव करने का यानि कि दोबारा फिर से मजबूत बनाने का तरीका ही यही था कि इस गैस पाइप लैन को बनाया जाए और चीन को भारी भरकम गैस बेची जाए लेकिन अब रूस फस चुका है आदे से ज्यादा काम कंप्लीट हो चुका है अगर वो काम रोकता है चीन की बात नहीं मानता है तो फिर जो अब तक उसने अर्बों डॉलर खर्च किये हैं सम्मिट्टी में मिल जाएंगे जो गैस पाइपलन का काम किया है वो सब बेकार हो जाएगा सारे प्लान फेल हो जाएंगे और एकोनमी कोलाप्स होने का डर अलग से और अगर वो चीन की बात मान लेता है 34 बिल कर रहा है वो उसके लिए जो उसने फंड तयार किया है उससे पैसा खरच करना होगा जिससे की युद में वो कमजोर पड़ सकता है फिर उसने गैस पाइपलैन कंप्लीट भी कर ली तो उससे भी कुछ खास प्रोफिट नहीं है क्योंकि चीन उसे लिटरली ब्लैक मेल कर रह है और बिल्कुल कोडियों के दाम में उससे गैस मांग रहा है यानि कि रूस के लिए सिर्फ दाएं बाएं खाई नहीं है आगे पीछे भी खाई है जहां भी जाएगा रूस का गिरना तैह है वहीं चीन की बात करे तो उनकी तो मोज आ चुकी है क्योंकि चीन को पता है कि रूस पीछे नहीं हट सकता बहुत जादा पैसा उसने खर्च कर दिया है ऐसे में जब वो गैस पाईपलाइन कंप्लीट करेगा तो उसकी बल्ले ही बल्ले है कोडियों के दाम में भारी भरकम गैस मिलेगी बहुत जादा उसका खजाना बचेगा लेकिन मेरा परसनल इंटर चीन और रूस एक डिफेंस अलाइंस बनाएंगे और दुनिया को रहा दिखाएंगे क्या अब भी उनका वही सपना है ऐसे धोके बाद चीन के साथ इंटरस्टिंग होगा देखना हलाकि इस मामले में जो भी होता है मैं आपको बताते चलूँगा आप लोग चैनल को सब्स कर लेना